जय हिन दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए आपर हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्तपुन कॉस्चन आंसर तो वीडियो को पूरा अवस्य देखना है अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल क से रूट कर वीशल देव कहां गई थी यह आपके लिए बताना है चार विकल्प देगा है आंसर अगर आपसे बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरू बताएं क्या होगा सही आंसर करनाटक, तमिलनाडू, उडिसा या अंध्रप्रदिस तो कॉस्चन नमबर 71 का आपका जो पूचा है तो देख लेते हैं यहां पर कॉस्चन नमबर 72 जो दिया गया है वह ए है कि किस रासो ग्रंत को आला खंड के नाम से जाना जाता है तो चंद बरदाई का प्रतिविराज रासो नरपति नाले का वीशल दिव रासो या जगनिक का परमाल रासो या दलपति विजय खुमाल रासो तो भै कौन सा रासो ग्रंत है जिसको आला खंड की नाम से जाना जाता है तो आपका सही आंसर होगा जगनिक का परमाल रासो परमाल रासो को आला खंड की नाम से जाना जाता है तो विकल्ट नमबर आपका सी राइट आंसर होगा QA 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 Q उदल के चरित्र को बीर गातात्मक काभी की रूप में रचने वाले कभी हैं तो कौन है भट केदार हैं जगनेक सुरिधर या चंदबरदाई कौस्चन नमबर चुहत्तर का सही आंसर यहाँ पर बताना है क्या होगा इसका सही आंसर महत्तुपूर्ण कौस्चन है आपका और आला और ओदल के चरित्र को बीर कातात्मक काभी की रूप में रचने वाले कभी कौन है तो जगनेक हैं कौन है जगनेक आनि की विकल्प नमबर आपका सी राइट आंसर है कौस्चन नमबर आपका 75 क्या पूँचा गया है आला खंड नामक काभी गरंत का दूसरा नाम है त तो विकल्प नमबर आपका D यहाँ पर सही आंसर होगा अला खंड का दूसरा नाम एक कौस्चन परसे डबल हो गया है आपका तो परमाल रासु यहाँ पर सही आंसर है कौस्चन नमबर आपका यहाँ पर 77 पूँचा गया है क्या पूँचा गया है कि परमाल रासु काभी क कि कभी का नाम बताना है यह किसकी का विकृति है तो नलसे बटे या हमचंद्र जगने क्या सारंगधर तो कॉस्चन नमबर 77 का आपका आंसर क्या होगा बताईए यहां पर चार विकल्प भी आपके दिये गए हैं और 77 का आपका जो सही आंसर होगा वह जगनेक राइट आंसर है विकल्प नमबर आपका भी राइट आंसर होगा बिल्कुल चाही विकल्प नमबर भी राइट आंसर है question number 78 पूंचा है आला रूदल नामक दो बीर सरदारों की बीरता पूर्वक ललाईयों का बंडन मिलता है तो ये जो दो बीर थे इनका जो बंडन मिलता है बहे किसमें मिलता है परमाल रासो में या खुमाल रासो प्रत्वीराज रासो हम्मी रासो में तो question number 78 है और 78 का सही आंस होगा बिल्कुल सही 2010 में ये question जो आप देख सकते हैं पूरे question है ये किसी ने किसी अग्जा में पूछे गई question है कभी जगनिक की रचिना का नाम है तो जगनिक की रचिना बताना है आपके लिए खुमाल रासो है आला खंड है मिरगा बती या पदमा बती तो question number 89 का आंसर ब आनिकी आला खंड आला खंड आपका यहां पर सही आंसर होगा आला खंड आपका right answer है बिल्कुल सही आला खंड जनों ने बताया है तो उनका सही आंसर question number है आपका यहां पर 80 अस्तिवा question क्या पूछा गया है तो देख लेते हैं परमाल रासो के जो लेखक हैं बहे कौन है परमाल रासो के लेखक आपके लिए बताना है तो आपका यहां पर right answer जो होगा वह क्या होगा सही आंसर तो आपका सही आंसर होगा जगनिक जगनिक आपका यहां पर सही आंसर होगा जगनिक right answer बिल्कुल चाही जगनिक right answer है question number 81 क्या पूछा क्या है तो बारह वरिस ले कू या आलहा एक्यासी का अंसर बताईए यहां पर चार विकल्प दे गए हैं तो यह आपका बताना है किस विदा की रचना है तो आपका यहां पर आलहा राइट आंसर होगा आलहा यानि कि विकल्प नंबर या रामचरित मानस तो विकल्प न्बर आपका बताना है आपके लिए बताना हैur अखी आएट यहां पर दिया गया है आपका प्रत्वी राज-्रासो महाकाप की रचेत रहें कोन है ऐ है कौन है प्रत्वी राज-्रासो यह महाकाप रहे है याद रखिए और इसके जो रचेता हैं हम चंद्र हैं परमाल हैं चंदबरदाई हैं अमीर खुसरो हैं तो question number 83 का आंसर बताना है सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अबस्ते कल लें जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं क्या है और आपका यहाँ पर चंदबरदाई आपका यहाँ पर विकल्प नंबर भी राइट आंसर होगा चंदबरदाई सई आंसर है प्रतवी राज रासु की रचेता हैं चंदबरदाई चंदबरदाई आपका सई आंसर होगा तो यहाँ पर यहाँ पर देख लेते हैं चंदबरदाई जो थे एक इसके दरवारी कभी थी महराज अहमीर के महराणा प्रताप के या महराज वीचल देव रासो के वीचल देव के या महराज प्रतवी राज चोहन के तो कॉस्चन नंबर 86 का आपका सई आंसर यहाँ पर जो है आपका कि चंदबरदाई के इसके दरवारी कभी थे महराज प्रतवी राज चोहन आपका विकल्प नमबर D right answer है 2005 में यह आपका question पूशे गया था PGT में Question number आपका यहाँ पर 87 है प्रत्वी राज रासु किस कभी की रचिना है प्रत्वी राज रासु किस कभी की रचिना है तो आपका यहाँ पर right answer क्या होगा बताइए Question number है आपका यहाँ पर 87 और 87 का सही answer होगा आपका यहाँ पर विकल्प नमबर एक यानि की चंदबरदाई चंदबरदाई आपका विकल्प नमबर एक right answer है बिल्कुल चाही चंदबरदाई right answer होगा Question number है आपका यहाँ पर क्या है 88 तो प्रत्विराज रासू विकल्प नमबर दी आपका यहाँ पर सही answer है प्रत्विराज रासू आपका सही answer है बिल्कुल चाही विकल्प नमबर दी right answer question number 89 क्या पूंचा गया है तो 89 का question आपका यहाँ पर जो दिया गया है वह देख लेते हैं कि सूची एक का मिलान जो है सूची दो से करना है यहाँ पर देख ले यहाँ पर तो आपका यहाँ पर कूट भी देगा है तो यहाँ से आप जो है है, question number आपका 90 पूंचा गया है, क्या पूंचा गया है, खुमाल रासों की रचेता कौन है तो आप भी पढ़ा यह तो आपकी खुमाल रासों में इसकी रचेता है जेन साहित, सि्क् की साहित, नाथ साहित तो question number आपका है 91 और इसका जो सही answer होगा तो विकल्ब्न नम्बर आपका S यहाँ पर right answer यहाँ पर है Question number आपका यहाँ पर जो अंगला पूँचए गया है क्या पूंचे क्या है कॉस्चिन नंबर 92 बा तो देखिए संबत 1050 से 1375 की कालवधी में लिखे गए हिंदी साहित्य का बीर गाता काल की रूप में नामकरणे किसने किया था तो इसका नामकरण बताना है किसने किया था इसका नामकरणे तो question number 92 का right answer बताना है चार विकल्प आपके यहाँ पर दिये गए हैं और इसका जो नामकरण क्या था किसने आचार रामचन सुकले तो विकल्प नमबर आपका B यहाँ पर सही answer होगा बिल्कुल सही B आपके यहाँ पर right answer है question number 93 आपसे क्या पूँचा गया है तो यहाँ पर देखे क्या आचार रामचन सुकले की अनुसार हिंदी साहति की आदिकाल की समय सीमा क्या है आचार रामचन सुकले की अनुसार बताना है तो आदिकाल की जो समय सीमा है बहे क्या है तो आपकी हैं पर question number 93 का जो स़ी answer होगा बह 놀ा किस समय सीम्ह बताना है तो विक्रमशंभत 1050-175 तक आपकी हैं पर right answer होगा था test number एक question 94 का जिए represents देखिए नहीं पूंछा है आप इसए ह में पीयर काता काल की रचिना नहीं है तो संदीश रासक आलाखंड जैवेंक जस्चंद्रिका या भक्तमाल कॉस्चन नमबर है आपका 94 और 4 विकल्प भी आपके यहाँ पर दिये गए है तो राइट आंसर होगा आपका यहाँ पर वीरगाता काल की रशिना नहीं पूंचा है तो भक्तमाल आपका सही आंसर है भक्तमाल आपका राइट आंसर है बिल्कुल सही विकल्प नमबर डी राइट आंसर है नावादास भक्तमाल की कभी थे उनिनकी रशिना भक्तमाल है और यहाँ पर कॉस्चन आपका 95 पूंचा है इनमें से कौन सा कभी आधिकाल का नहीं है देखिए अब कभी पूंचा है आपसे यहाँ पर कभी आधिकाल का नहीं है तो बताइए चंद बरदाई, नावादास, जगनिक या दलपती विजए कॉस्चन नमबर 95 है और महत्तुपून कॉस्चन भी आपका यहाँ पर पूंचा गया है तो 95 का सही आंसर होगा आपका विकल्प नमबर C यानिकी नावादास नावादास आपका यहाँ पर सही आंसर है बिल्कुल सही नावादास जनोंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है यह आधिकाल के कभी नहीं है और यह जो है अग्रदास जी के सिस्से थे और question number आपका 96 बदेख लेते हैं क्या पूँचा गया है तो देखे एह है आपका question number 96 इन वैसे कौन सी रचना आधिकाल की है तो आप आपसे यहां पर अभी नहीं पूँचा गया था अब है बताना है तो कौन सी है बताईए यहाँ पर सूरसागर, वीजक, विद्यापती, पदावली या भरमरगीत तो question number 96 है और 96 का सही आंसर बताना है PGT परिक्चा में यह आपका 2011 में यह question पूँचा गया महत्वपोन question है और इसका सही आंसर होगा आपका विद्यापती, पदावली विद्यापती, पदावली यह आदिकाल की रशिना है question number आपका 97 पूँचा क्या है आदिकालीन साहित का प्रमुख रस क्या है तो प्रमुख रस बताना है 97 नवे में इसका जो प्रमुख रस है सांत करोन हास्य या बीर तो question number 97 का जो सही answer है भै क्या है आदिकालिन साहित का प्रमुख रस पूँचा है तो आपका सही answer इसका जो रस था प्रमुख भै था बीर रस कौन सा था बीर आपका यहाँ पर right answer है बीर आपका यहाँ पर सही answer है देखिए आधिकानल सायत का प्रमुकरस भी रस्था बिल्कुल सही और आपका यहाँ पर क्या है अंगल्या कॉस्चन तो बहुं देख लेते हैं विध्यापती ने कुल कितने गुरंतों की रचना की है किसने विध्यापती ने कितने कुल गरंतों की रचना की है तो आपका राइट आंसर है 14 गरंतों की इन्होंने कुल रचना की है तो विकल्ब नमबर आपका B यहाँ पर सरी D राइट आंसर आपका है कॉस्चिन नमबर 99 बाप पूँचे क्या है क्या पूँचे क्या है तो यहाँ पर देख लेते हैं विद्यापती जो है इनके पद किस वहासा में रचेत हैं पहाडी में अबदी में मैथली में या पिंगल में तो 99 का सही आंसर आपके लिए बताना है और इसका जो सही आंसर है भाई क्या होगा महत्वण कॉशन है 2014 में आपका कॉशन पूँचे क्या है और मैथली आपका यहाँ पर विकल्प नंबर जो भी है भाई आपका सही आंसर यहाँ पर होगा मैथली कॉशन नंबर 102 आपसे पूँचा क्या है आपर विद्यापती की कौन सी रचना अभी तक संपादित होकर प्रकासित नहीं हुई है देखे विद्यापती की रचना बताना जो संपादित हो गई है होकर भी अभी तक जो है क्या प्रकासित नहीं हो पाई है किर्थी लता पद और आपका सही आंसर है यहां पर पदावली विकल्प नमबर एक आपका यहां पर सही आंसर होगा बिलकुल सही विकल्प नमबर एक आचारामचन सुकल ने हिंदी साइट का इतिहास में लिखा है कि विद्धापती जिसकी रचना की कारण ने मैतल कोकिल कहला हैं इनकी पदावली है पदावली है जिसकी कारण मैतल कोकिल किसे कहा जाता है इस प्रकार का कॉस्शन पूंचे ज तो इह उक्ति विद्धापती अब्दूर्रह्मान अमीर खुसरू कभी गंग है कभी तो आपका यहा पर सही आंसर होगा और कोंबर स्थेय। काुणी का क्वाक यहां सा तसेमिन सोग के और यहीं विध्धापते हैं विध्धापती ने कही है तो भिकल्त जैदेव की उपादी से भूबूसित है विद्यापती नंददास सूरदास कुमबंदास तो यह आपका 2005 में एक कॉस्चन पूंचा गया था टीजी टी में और आपका महत्वपोंड कॉस्चन है अभीनाव जैदेव की उपादी से भूबूसित जो है वह विद्यापती कौन है विद्यापती आने की विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर किस कभी को अभीनाव जैदेव के नाम से जाना जाता है तो यह आपका कॉ आंसर होगा तो बिल्कुल साही question number आपका यहाँ पर है 105 निम लिखेत में से कौन सा नाम नातपंती साधुकव में सामल नहीं है नाम बताना है जो नातपंती साधुकव में सामल नहीं है तो यहाँ पर question number 105 का साही आंसर बताना है और 105 का आपका जो चही आंसर है क्या है नाम सामल नहीं है तो विकल्पब सी आपका राइट आंसर है तो इस परकार अपने यहां पर बहुत ही महत्तपुण कॉस्चन यहां पर complete हुए हैं तो क्यांसा लगा ये वीडियो आप comment में जरूर बताएं अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को subscribe करें बेल आइकन दबाएं ओल पर क्लिक करें ताकि ओल वीडियो की जानकारी आप कहां तक पहुंचें ज्यादा से ज्यादा वीडियो को share करें और वीडियो को like करना ना भूलें तो आज की वीडियो में बस इतना ही सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद